यह एक full body 3D replica जो कि हमने 3D printer की मदद से बनाया है और यह लगबग 600 mm में इतनी इसकी height है और same हमने इसके दो और छोटे यह हमने 3D printer की मदद से बनाया और 3D scanner की मदद से तो पूरा वीडियो देखना हम पूरी आपको information देगे कि हमने कैसे इसको बनाया है एं तब वीडियो देखना आपको पूरी information मिल जाएगे चलिए start करते है इसका तो सबसे पहले आपको चाहिए 3D scanner पूरी बॉड़ी को scan करने के लिए तो यह हमारा Creality CR scan ferret जो कि हमने लगबग 35,000 के आराउंड इसको परफिस किया है तो कि सबसे cheapest है और बहुत यह अच्छा है तो यह है इसका scanner बहुत ही छोटी size का है लगबग आराउंड 5 मिट के आसप तो हम लोग scanning के लिए MacBook का यूज़ करने वाले हैं तो MacBook में इस scanner का app आपको Mac और Windows दोनों में मिल जाएगा तो यह है इसका software CR scan करके इसका software का नाम है जो कि आपको Play Store पे भी मिल जाएगा और Windows पे आपको यह मिल जाएगा तो आपको स्कैन करके लिखाता हूं कैसे यह स्कैन करता है और इसको USB 3.0 या फिर उसके ऊपर 3.1 या 3.2 के साथ ही आप इसको एटेस्ट करना होता है हमार स्कैनर रेकर वाद गाए अब देख से सकते हो इसमें इसमें अदो इसमें आपको स्कैन करके दी अगा आओ कि स्कान कैसे होता है आप यह भी इसमें जैसे आप आपके चारू करोगे पुरा 3D मैंब आपका लेगा तो इस तरी के से यह वर्क करता है, अल्रेडी मैंने तो स्कैन कर लिया है, जैसे आपके इंफर्मेशन के लिए, यह कोई भी ऑब्जेक्ट हो, तो यह आप इसको स्कैन कर पाओगे तो बेसिकली एक फुल 3D मैप लेता है आपके बॉडी का, तो यह एक्क्यूटेट आपका बॉडी का मेजरमेंट लेता है, जो भी परसन रहेगा, उस सेम उसका रेप्लिका होनेगा इससे, तो स्कैन करने के बाद हम इसको प्रिंटर में प्रिंट करेंगे, तो आपको एक फा हैं को एक प मारण, क म३ complexity ब्याएख पो कॉपिटायबवल लगे, याप उसमें एक्सपोर्ट नहीं encourage प्रिंट करने के बाद, आपको 3D वे ले जो कि आप एक full size में single object में प्रिंट कर सकते हो, up to 250 mmT height तक आप single unit में इसको प्रिंट कर सकते हो, आप एक फीट या उससे ज्यादा बड़ा प्रिंट करना चालते हो तो आपको part wise इसको बनाना पड़ेगा, चलिए अगे part wise हम printer में प्रिंट करके आपको दिखाते हैं, तो हमने सब यह हमने print दे दिया है, चलिए देखते है कैसे यह print करता है, सारे पार्स आपको timeless traps को दिखाता हूं कैसे यह इसने print किया है, हमारा printer न वर्किंग करना स्टार्ट कर दिया है printing के लिए, अब भी leveling यह auto leveling कर देगा, उसके बाद यह printing करना स्टार्ट हो जाएगा तो यह है हमारे सारे parts जो कि हमने part वाइस बनाए थोड़ा बड़ा सा हमारा रेप्लिका है, लगबख 6,90 इसकी हाइट है, करीबं 2 feet, तो चलिए इसको सारे parts हम जोड के आपको दिखाते है तो यह एक part जोड गया है, अभी हमारे दूसरा part है, उसको भी हम लोग जोड देते है सिर्फ एक part अभी बचा है, उसको भी जोड देते है सो देख सकते हो, एक पूरा full body 3D रेप्लिका, हमने इसको 3D प्रिंट किया है, जो कि मेरा 3D रेप्लिका है, आप देख सकते हो, यह 600 mm इसके height है, आप small size में इसको बना सकते हो, जो कि यह जो और मुने बनाया है, सेम, सो वीडियो चलोगा हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक और कैनल को सब्स्राइब कर देना, आगे ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहेंगे, तो पिल लिए तब तक पिल लिए बाई